हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज से हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं दोस्तों उत्तराखंड forester exam के लिए, यानी कि उत्तराखंड वन दरोगा का एग्जाम पेपर जो आपका जून मंथ में होना है, उसके लिए हम वन दरोगा की Test Series यानी कि पोस्टमार्टम क्लासेस शुरू कर रहे हैं। और आज ही हमारा Test Series का पार्ट फर्स्ट है। सबसे पहले दोस्तों, अगर आप वन दरोगा की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल आपके पास में बहुत कम समय बचा है, आप लोगों को आप अच्छी तैयारी करनी पड़ेगी क्योंकि जून माह में आप लोगों का एग्जाम आयोजित करा दिया जाएगा Uksssc के द्वारा। अब वन दरोगा का सिलेबस क्या है आप सभी लोगों को पता होगा कि नाइन्थ और टेंथ लेवल की Science इसमें आपकी पूछी जानी है। और नाइन्थ और टेंथ लेवल में जो भी आपके एनसीईआरटी में चैप्टर्स दिए गए हैं, डायरेक्टली वही चैप्टर्स Uksssc के द्वारा आपके सिलेबस में भी दे दिए गए हैं। अब इसमें कई सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है कि क्या सर नाइन्थ और टेंथ लेवल का ही पूछा जाएगा या उससे अपर लेवल का भी पूछा जा सकता है। तो देखिए दोस्तों, टॉपिक आपके टेंथ और नाइन्थ लेवल के ही रहेंगे, लेकिन एक दो प्रश्न या पांच से दस प्रश्न ऐसे हो सकते हैं जो उससे भी अपर लेवल के पूछे जा सकते हैं। लेकिन मैक्सिममली जो आपका पोर्शन पूछा जाएगा वह नाइन्थ और टेंथ के सिलेबस के या पैटर्न के आधार पर ही पूछा जाएगा। अब देखिए दोस्तों, आप लोगों को पता है कि आपका इसमें हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम पेपर होना है, जिसमें आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इन्वायरमेंट पूछी जानी है। तो आयोग के द्वारा यह नहीं बताया गया है कि किस पोर्शन से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, लेकिन आप लोगों को यह मानते हुए चलना है कि फिजिक्स से तीस प्रश्न पूछे जाएंगे, केमिस्ट्री या रसायन विज्ञान से भी तीस प्रश्न पूछे जाएंगे, बायोलॉजी से भी तीस प्रश्न पूछे जाएंगे और दस प्रश्न जो है वह इन्वायरमेंट से पूछे जाएंगे। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि क्या सर एग्रीकल्चर भी सिलेबस में होगा? नहीं दोस्तों, एग्रीकल्चर सिलेबस में नहीं है। और इसी की हम शुरू सीरीज शुरू कर रहे हैं दोस्तों आज से। और आज हम अपने इस Test Series 1 या पोस्टमार्टम क्लास 1 में सबसे पहले बात करेंगे फिजिक्स, जो हमारा जनरल या नॉर्मल फिजिक्स रहता है उसके 50 क्वेश्चंस के बारे में। ऐसे दोस्तों जैसे जैसे हमारी ये क्लासेज आगे चलेंगी वैसे वैसे, जैसे आज हम फिजिक्स के 50 क्वेश्चंस के बारे में बात करने वाले हैं, अगली वीडियो में हम केमिस्ट्री के 50 क्वेश्चन के बारे में बात कर लेंगे, या फिर हम फिजिक्स का नॉर्मली एक टॉपिक कंप्लीट करने के बाद में दूसरा टॉपिक एक केमिस्ट्री का शुरू कर देंगे। तो इस प्रकार से हम इन पोर्शंस को करते हुए चलेंगे। बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, अगर आप लोग इस सीरीज को सपोर्ट करेंगे तभी ये सीरीज फिर आगे कंटिन्यू रह पाएगी। और एग्जाम में दो महीने बचे हुए हैं, तो आप लोगों को सबसे पहले तो ये वीडियोस को सभी दोस्तों के साथ में शेयर करना है, ताकि जितने अधिक व्यूज आएंगे दोस्तों उतने ही जल्दी जल्दी आपको वीडियोस प्रोवाइड कराने की मैं कोशिश करूंगा। आज हम बात करते हैं फिजिक्स के जो बेसिक स्ट्रक्चर वाला पार्ट रहता है, जहां से एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, यानी कि इस टॉपिक से भी आपका एग्जाम में एक से दो प्रश्न पूछे ही जाएंगे, ठीक है। और आज हम सिर्फ और सिर्फ पचास क्वेश्चनों के बारे में बात करेंगे जो कि इससे संबंधित रहेगा। भौतिक विज्ञान, सामान्य मात्रक इकाई या जो ये पोर्शन होता है ना मात्रा मात्रक वाला, इससे हम बात करते हैं पचास प्रश्नों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है कि चालक की वैद्युत प्रतिरोधकता की इकाई क्या है। देखिए दोस्तों, यहां से ना आपको एक प्रश्न एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा, इतना मैं आपसे कह रहा हूं। मात्रक इकाई या विमाएं निकालने से, या फिर आप कह सकते हैं सदिश राशि है, अदिश राशि है, ये टॉपिक ऐसे है ना, यहाँ से आपको एग्जाम में एक प्रश्न तो देखने को जरूर मिलेगा। और पढ़ने के लिए आप क्या करें ना, आपके पास में नाइन्थ और टेंथ की एनसीईआरटी है तो आपको वह अच्छी तरीके से पढ़नी है। बाकी क्वेश्चन प्रैक्टिस मैं आप लोगों को करा दूंगा जितना भी मेरे पास हो सकता है, क्योंकि मेरे पास Science की आठ से दस किताबें पड़ी हुई है, जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मेरे पास में है सारे मैं आप लोगों को प्रैक्टिस करा दूंगा। बस आप लोग इस सीरीज को सपोर्ट कीजिए। तो चालक की विद्युत प्रतिरोधकता की इकाई होती है दोस्तों क्या, ओम मीटर। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब ये वैद्युत प्रतिरोधकता होती क्या है? वैद्युत प्रतिरोधकता का इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी से कहते हैं दोस्तों, यानी कि आप कह सकते हैं किसी भी पदार्थ की वैद्युत प्रतिरोधकता उस पदार्थ द्वारा विद्युत धारा के प्रवाह का विरोध करने की क्षमता का पता चलता है। यानी कि विद्युत प्रतिरोधकता से यह पता चलता है कि जो वो पदार्थ है वह विद्युत धारा का कितना अपोज कर रहा है या कितना विरोध कर रहा है। अब विद्युत प्रतिरोधकता की यूनिट होती है क्या, ओम मीटर। अब देखिए दोस्तों, आपने पढ़ा होगा एक प्रतिरोध, प्रतिरोध क्या होता है, आर। धारा के मार्ग में लगने वाला अवरोध क्या होता है, प्रतिरोध कहलाता है। और आर बराबर होता है रो एल अपॉन ए। यहां पर जो ये रो है ना, यही है दोस्तों हमारी क्या, वैद्युत प्रतिरोधकता। एल क्या है, लंबाई है, और ए क्या है दोस्तों, क्षेत्रफल है, और ये क्या है, आर प्रतिरोध। प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है, ओम प्रतिरोध का मात्रक होता है। अब देखिए रेजिस्टिविटी, अगर आप इसको यहां ले जाएंगे, अगर आप रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला यहां से निकालें तो रो बराबर हो जाएगा आर ए अपॉन एल, ठीक है। अब देखिए आर क्या है, ये रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस का मात्रक क्या होता है, ओम होता है, ठीक है। ए क्या है, क्षेत्रफल है या एरिया है, एरिया का मात्रक क्या होता है, मीटर स्क्वायर, और नीचे ये क्या है, लेंथ है, लंबाई है, तो लंबाई का मात्रक क्या होता है, मीटर होता है। ये मीटर से इसकी एक घात कट जाएगी तो मात्रक क्या हो जाएगा इसका, ओम मीटर इसका मात्रक हो जाएगा इसका, वैद्युत प्रतिरोधकता का। आपको अगर फॉर्मूले याद हैं तो आप ऐसे भी इस प्रकार के प्रश्नों को कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों वैद्युत प्रतिरोधकता से आपको एक प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है जो याद रखना है। आपसे डायरेक्टली एग्जाम में प्रश्न पूछ देगा कि वैद्युत प्रतिरोधकता किस पर निर्भर करती है, क्षेत्रफल पर, लंबाई पर, या फिर पदार्थ की मात्रा पर, या प्रकृति पर। आपको दोस्तों हमेशा याद रखना है, भले यहाँ पर रो बराबर आर ए अपॉन एल आ रहा हो, लेकिन जो विद्युत प्रतिरोधकता है ये ना तो क्षेत्रफल पर निर्भर करती है ना ही लंबाई पर निर्भर करती है। जबकि वैद्युत प्रतिरोधकता किस पर निर्भर करती है, यह पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करती है, ठीक है, पदार्थ की प्रकृति पर। ये पॉइंट आपको जरूर याद रखना है, एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है। वैसे तो बहुत हाई लेवल के एग्जाम पेपर में क्वेश्चन पूछा जाता है, जेईई के एग्जाम लेवल पर, लेकिन आपके एग्जाम में भी पूछा जा सकता है कि वैद्युत प्रतिरोधकता किस पर निर्भर करता है, पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है, लंबाई और अनुप्रस्थ क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता है। पदार्थ की प्रकृति के साथ साथ ही वैद्युत प्रतिरोधकता ताप और दाब पर भी निर्भर करती है, ठीक है। तो ओम मीटर वैद्युत प्रतिरोधकता का मात्रक हो जाएगा। ये फैरेड किसका मात्रक है दोस्तों, संधारित्र या कैपेसिटेंस का मात्रक है हमारा फैरेड। वोल्ट किसका मात्रक है, विभवांतर का मात्रक है, और एम्पियर किसका है दोस्तों, विद्युत धारा का मात्रक है। ये मात्रक मात्राएं आपको जरूर याद रखना है, एक से दो प्रश्न मैं निश्चित कर रहा हूं दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे।
अगला प्रश्न है कि प्रकाश वर्ष है वह वर्ष जिसमें फरवरी उनतीस दिनों की होती है, वह दूरी जो प्रकाश एक वर्ष में तय करता है, वह समय जो सूर्य की किरणें पृथ्वी तक पहुंचने में लेती हैं, या वह समय जिसमें अंतरिक्ष यान पृथ्वी से चंद्रमा तक पहुंचने में लेता है। तो प्रकाश वर्ष ये भी काफी इंपोर्टेंट टॉपिक है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वह दूरी जो प्रकाश एक वर्ष में तय करता है। यानी कि आप ये कह सकते हैं दोस्तों कि दूरी को मापने के लिए प्रकाश वर्ष का प्रयोग किया जाता है और प्रकाश द्वारा या फिर सूर्य की किरण द्वारा एक वर्ष में जितनी दूरी तय की जाती है वही दूरी हमारा प्रकाश वर्ष कहलाती है। तो नोट कर लीजिएगा, प्रकाश वर्ष क्या है, सूर्य की किरण द्वारा या प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी ही प्रकाश वर्ष कहलाती है। और प्रकाश वर्ष किसका मात्रक होता है दोस्तों, यह प्रश्न भी बहुत बार पूछा गया है। तो प्रकाश वर्ष मात्रक होता है दूरी का, और कौन सी दूरी का दोस्तों, खगोलीय दूरी का मात्रक होता है प्रकाश वर्ष। अब खगोलीय दूरी क्या होती है, पृथ्वी और सूर्य के बीच की जो दूरी होती है उसे बोलते हैं खगोलीय दूरी, और इसी खगोलीय दूरी का मात्रक होता है क्या, प्रकाश वर्ष। अब यहीं से दोस्तों एक और प्रश्न आता है हमारा कि एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है या कितना मीटर होता है। तो एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन मीटर। और ये रिलेशन भी आपको जरूर याद रखना है दोस्तों कि एक प्रकाश वर्ष कितना होता है, वो होता है nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन मीटर। और यहीं से आपको याद रखना है कि प्रकाश की चाल कितनी होती है, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड, ये होती है हमारी प्रकाश की चाल। और एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन मीटर। नॉर्मली आप इसे दोस्तों फॉर्मूले में रख के भी निकाल सकते हैं कि चाल बराबर, देखिए फॉर्मूला मैं आपको बताता हूं, चाल बराबर होता है दूरी बट्टा समय, दूरी बट्टा समय, ठीक है। दूरी तो दूरी बराबर क्या हो जाएगा, चाल गुणा समय हो जाएगा। चाल क्या देती है, मतलब प्रकाश की चाल क्या होती है, तीन गुणा दस की घात आठ। अब देखिए समय कितना है, एक वर्ष में कितने दिन होते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं। तीन सौ पैंसठ दिन में कितने घंटे होते हैं, चौबीस घंटे होते हैं। चौबीस घंटे में कितने मिनट होते हैं, साठ मिनट होते हैं। साठ मिनट में कितने सेकंड होते हैं, साठ सेकंड होते हैं। जब आप इन सबको गुणा करेंगे थ्री इंटू टेन के पावर एट गुणा तीन सौ पैंसठ into twenty four into sixty into sixty, तो यहीं से आपका निकलता है nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन मीटर, जो कि एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है। तो प्रकाश वर्ष दूरी को मापने की इकाई है और खगोलीय दूरी को मापने के लिए प्रकाश वर्ष का प्रयोग किया जाता है। एक वर्ष में जितनी दूरी तय करता है वह हमारा प्रकाश वर्ष होता है। अगला प्रश्न दोस्तों कि छह फीट लंबे व्यक्ति की ऊंचाई नैनोमीटर में कैसे व्यक्त की जाएगी। देखिए दोस्तों ये पॉइंट है ना आपको जरूर याद रखना है। जैसे कि हमारा जो यूनिट चेंज वाला सिस्टम रहता है ना, जैसे आप लोग कभी कहते होंगे कि पैको, पिको फैरेड, माइक्रोफैरेड, हेक्टोफैरेड, हेक्टोमीटर, इस टाइप से, या पिको किलोग्राम या पिकोग्राम, हेक्साग्राम, एंगस्ट्रॉम, ये यूनिट आपको याद रखनी है कि कितना बराबर क्या होता है। जैसे हम पढ़ते हैं एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, यानी कि एक मीटर बराबर दस की घात दो सेंटीमीटर, एक से एक से एक सेंटीमीटर बराबर क्या हो जाएगा, दस की घात माइनस दो मीटर। तो इस प्रकार के रिलेशन आपको पढ़ने हैं। तो यहां पर पूछा गया है कि छह फीट लंबे व्यक्ति की ऊंचाई नैनोमीटर में कैसे व्यक्त होगी। अब देखिए दोस्तों यहां पर आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि एक नैनोमीटर बराबर कितना होता है। तो एक नैनोमीटर बराबर होता है दस की घात माइनस नौ मीटर, ठीक है। वहीं पूछा जाता कि एक मीटर बराबर कितना होता है, तो ये वन अपॉन दस की घात माइनस नौ हो जाता है, ये ऊपर चले जाता तो एक मीटर बराबर हो जाता दस की घात नौ नैनोमीटर। लेकिन यहाँ पर नैनोमीटर में व्यक्त करना है तो एक नैनोमीटर बराबर कितना होता है, दस की घात माइनस नौ मीटर होता है, ठीक है। अब यहीं से आपको याद रखना है कि एक फीट बराबर कितना होता है, एक फीट या जिसे आप फुट भी कहते हैं, एक फीट बराबर होता है point three zero five metre, ठीक हो गया दोस्तों। अब यहीं से आपको निकालना है एक नैनोमीटर बराबर दस की घात माइनस नौ मीटर होता है और एक फीट बराबर होता है point three zero five metre. अब यहाँ पर मैंने आपको बताया एक नैनोमीटर बराबर इतना होता है, तो एक मीटर बराबर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दस की घात नौ नैनोमीटर। अब देखिए कितने मीटर के लिए निकालना है, छह फीट लंबे व्यक्ति की ऊंचाई, तो छह फीट के लिए निकालना है, तो छह फीट के लिए निकालेंगे तो हो जाएगा छह गुणा पॉइंट थ्री जीरो फाइव गुणा दस की घात नौ नैनोमीटर। अब आप कहेंगे दोस्तों कि ये दस की घात नौ कैसे लिखा, देखिए यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, एक फीट बराबर point three zero five metre, तो एक मीटर बराबर कितना होता है, दस की घात नौ नैनोमीटर होता है ना, तो यहीं पे आप कर देंगे point three zero five into ten की पावर नाइन नैनोमीटर, और फिर छह फीट के लिए निकालना है तो छह गुणा point three zero five into ten की पावर नाइन मीटर। इसका आंसर आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एक सौ तिरासी गुणा दस की घात सात नैनोमीटर। ये आपको सॉल्व करके आना चाहिए और इस प्रकार के प्रश्न दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और ये यूनिट सिस्टम आपको जरूर याद रखना है कि एक डेका बराबर कितना मीटर होता है, जैसे एक डेका बराबर दस की घात एक मीटर होता है, एक मिलीमीटर बराबर दस की घात माइनस तीन मीटर होता है, एक डेसीमीटर बराबर दस की घात माइनस एक मीटर होता है, ऐसे एक डेका मीटर बराबर दस की घात एक मीटर होता है। इस प्रकार के प्रश्नों को आपको डायरेक्टली याद रखना पड़ेगा। जैसे कि नैनोमीटर है, ऐसे पिकोमीटर पूछ देगा आपसे, एक पिकोमीटर बराबर कितना होता है, दस की घात माइनस बारह मीटर होता है, एक फर्मीमीटर बराबर कितना होता है, दस की घात माइनस पंद्रह मीटर होता है। तो ये कॉन्सेप्ट आपको पढ़ना पड़ेगा और एनसीईआरटी की किताब में पहले ही लेसन में फिजिक्स में आपको नाइन टेंथ में दिया गया है, तो ये पूरा टेबल आपको याद होना चाहिए, जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि तेल का एक बैरल निम्न में से लगभग कितना होता है। अब देखिए दोस्तों, बैरल आयतन को किसमें नापा जाता है, आयतन को बैरल में भी नापा जाता है, याद रखना आपको, ठीक है। और आयतन का ही एक मात्रक हमारा क्या होता है, गैलन भी होता है, ठीक है। एक तो हम कहते हैं क्या मीटर लीटर में भी आयतन को नापते हैं, ठीक है, और एक आयतन को क्या बैरल में भी नापते हैं और गैलन में भी नापते हैं। तो तेल का एक बैरल कितना होता है, यह प्रश्न पूछा गया। तो तेल का एक बैरल दोस्तों आपका लगभग लगभग होता है ऑप्शन नंबर बी एक सौ उनसठ लीटर। ये पॉइंट आप डायरेक्टली याद कर लीजिएगा, एक सौ उनसठ, वैसे एक सौ अट्ठावन पॉइंट कुछ मीटर होता है, लेकिन अप्रोक्सीमेटली इसे एक सौ उनसठ मीटर ही मान लिया जाता है। अब बैरल क्या है, मैंने आपको बताया आयतन या धारिता का मात्रक क्या है, बैरल है, ठीक है। लीटर भी क्या है, आयतन या धारिता का मात्रक है। इसी के साथ साथ दोस्तों गैलन भी होता है, ठीक है। गैलन भी क्या होता है, आयतन या धारिता का मात्रक होता है। अब ऐसे ही आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि एक गैलन बराबर कितना लीटर होता है पूछा जाएगा, तो थ्री पॉइंट सेवन लीटर होता है एक गैलन बराबर, ये भी आपको याद रखना है। अगला पॉइंट, पांचवा प्रश्न है दोस्तों, अच्छा प्रश्न है, देखिए ये भी उसी बेस पे आधारित है जो ये नैनोमीटर वाला क्वेश्चन मैंने आपको बताया था कि एक माइक्रोन किसके बराबर होता है। तो आप माइक्रोन के लिए आपको पता होना चाहिए कि एक माइक्रोमीटर बराबर कितना मीटर होता है दोस्तों, तो माइक, एक माइक्रोमीटर बराबर होता है कितना, दस की घात माइनस दस की घात माइनस छह मीटर। एक माइक्रोमीटर बराबर होता है दस की घात माइनस छह मीटर। अब यहीं से आपको निकालना है, क्या निकालना है कि एक माइक्रोन किसके बराबर होगा। देखिए मिलीमीटर में निकालना है आपको, तो दस की घात छह माइनस छह मीटर को आप, आप क्या करेंगे, दस की घात माइनस छह। अब ये मीटर को क्या करेंगे आप नैनो मिलीमीटर में चेंज करेंगे, तो एक मीटर बराबर कितना मिलीमीटर होता है, एक मीटर बराबर होता है दस की घात तीन मिलीमीटर। तो यहाँ पे देखिए सिंपल है दोस्तों, देखिए एक माइक्रोन कितने के बराबर होता है, तो एक माइक्रो मीटर बराबर किया, माइक्रोन बराबर कितना होता है, इसकी घात माइनस छह मीटर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे मीटर है, आपको किसमें बताना है, मिलीमीटर में आपके ऑप्शन दिए गए, तो आप मिलीमीटर में इसे चेंज कर लेंगे। फिर एक मीटर बराबर कितना होता है, इसकी घात तीन मिलीमीटर होता है, तो दस की घात माइनस छह इंटू दस की घात तीन मिलीमीटर। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो पावर सेम है, तो माइनस सिक्स में से थ्री अगर आप ऐड करते हैं तो ये माइनस थ्री हो जाएगा, टेन की पावर माइनस थ्री मिलीमीटर। आप देखिए ऑप्शन देखिए, एक बट्टा दस नहीं, एक बट्टा सौ नहीं, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर। क्योंकि अगर आप टेन की पावर माइनस थ्री मिलीमीटर को ऐसे भी लिख सकते हैं दोस्तों, एक बट्टा दस की घात तीन मिलीमीटर, और दस की घात तीन बराबर कितना होता है, एक बट्टा एक दो तीन, दस की घात तीन बराबर कितना होता है, हजार मिलीमीटर। तो ऑप्शन नंबर सी पांचवे का आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार के प्रश्न आपको समझ लेने हैं दोस्तों, एग्जाम में पूछे गए दोस्तों, कौन से एग्जाम में पूछा गया आप देख भी सकते हैं, बीपीएससी 1994 और उसके बाद कई बार यूपीएससी के एग्जाम्स में भी ये प्रश्न पूछे गए हैं। अगला प्रश्न है छठा दोस्तों कि पास्कल किसकी इकाई होती है, तो पास्कल क्या होता है, दाब का मात्रक होता है पास्कल। अब दाब क्या होता है दोस्तों, आपने पढ़ा होगा पी बराबर एफ अपॉन ए, यानी कि प्रति एकांक क्षेत्रफल पर, प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को क्या कहा जाता है, दाब कहा जाता है। और दाब की इकाई है क्या, पास्कल। पास्कल के साथ साथ ही आप इस फॉर्मूले से भी दाब की इकाई निकाल सकते हैं। बल का बल का मात्रक क्या होता है दोस्तों, न्यूटन, और एरिया का होता है क्या, मीटर स्क्वायर। तो दाब का मात्रक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर भी होता है और इसी को पास्कल भी कहते हैं। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है एक पास्कल बराबर कितना होता है, तो एक पास्कल बराबर एक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है, जो कि दाब का मात्रक है, ठीक है। इसी प्रकार से आपसे प्रश्न हो जाएगा कि वायुमंडलीय दाब का मात्रक क्या होता है, तो वायुमंडलीय दाब की बात जहां पे भी आएगी तो उसका मात्रक होगा दोस्तों क्या, बार, एटमॉस्फेरिक प्रेशर हम उसे कहते हैं, ठीक है। अब तापमान का मात्रक क्या होता है, तापमान की ऐसा इकाई होती है दोस्तों क्या, डिग्री केल्विन, ठीक है। ये आपको याद रखना है, तापमान का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, डिग्री केल्विन होता है। क्या होता है, डिग्री केल्विन होता है। बहुत बार यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। अगला प्रश्न कि पारसेक किसका मात्रक है, तो पारसेक दोस्तों क्या है, दूरी का मात्रक है। और पारसेक के बारे में आपको एक पॉइंट याद रखना है कि दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है, वह पारसेक ही है। दूरी मापने का सबसे बड़ा सबसे बड़ा मात्रक या सबसे बड़ी इकाई क्या है, पारसेक है। एक पारसेक बराबर कितना होता है पता है आपको, 3.26 प्रकाश वर्ष, यानी कि एक पार्सेक हमारा तीन दशमलव दो छह प्रकाश वर्ष के बराबर होता है, यानी कि प्रकाश वर्ष से तीन दशमलव दो छह गुना ज्यादा होता है। अब आप इसकी वैल्यू भी निकाल सकते हैं, एक पार्सेक बराबर हो जाएगा 3.26 और मैंने आपको एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना मीटर बताया था, 9.46 इंटू टेन की पावर 15 मीटर। और अगर आप इसको मल्टीप्लाई करके सॉल्व करेंगे तो एक पार्सेक बराबर आ जाता है आपका 3.08 इंटू टेन की पावर 16 मीटर। और इसी पार्सेक को दूरी का सबसे बड़ा मात्रक भी कहा जाता है। ये पॉइंट आपको डायरेक्टली नोट करना है। और पार्सेक का मतलब क्या होता है, ये होता है पैरालेटिक सेकंड, पैरालेटिक सेकंड इसे कहा जाता है। अगला प्रश्न बात करते हैं कि एक पार्सेक बराबर थ्री इंटू टेन की पावर सिक्सटीन मीटर, मीटर होता है और एक पार्सेक बराबर three point two six into मतलब प्रकाश वर्ष का तीन दशमलव दो छह गुना यह होता है। अगला प्रश्न देखिए, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? मैंने आपको बता दिया था कि दूरी की इकाई है प्रकाश वर्ष, ठीक है। दूरी मापने के लिए प्रकाश वर्ष का प्रयोग किया जाता है और मुख्यतः कौन सी दूरी दोस्तों, खगोलीय दूरी को मापने के लिए। अगला हमारा नवा प्रश्न है, देखिए दोस्तों वही प्रश्न जो मैंने आपको अभी सॉल्व कराया था कि एक पार्सेक तारों संबंधी दूरियां मापने का मात्रक है। एक थी यानी कि एक पार्सेक बराबर कितना प्रकाश वर्ष होता है, तो एक पार्सेक बराबर 3.26 प्रकाश वर्ष होता है। और कई बार ये एग्जाम में प्रश्न पूछा गया। दसवां प्रश्न है कि कार्य का मात्रक क्या होता है। अब आपको कार्य की परिभाषा याद होनी चाहिए दोस्तों। कार्य क्या होता है आप लोगों को बताइए। जब हम किसी भी चीज को धक्का देके या अपने हाथ से खींच के उधर करके इधर करके उसे विस्थापित कर देते हैं तो वो हमारा कार्य होता है। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि किसी वस्तु पर बल लगाकर उसे विस्थापित कर देते हैं जब भी हम, तो वो क्या होता है, हमारा कार्य कहलाता है। आप सपोज that आप एक आपके घर की दीवार है, अगर दोस्तों अगर आप दीवार पर धक्का दे रहे हैं ना और दीवार अपनी जगह पे ही है तो ये आपके कार्य के अंतर्गत नहीं आएगा साइंस की लैंग्वेज में, ठीक है। तो यहाँ पे कार्य का मात्रक क्या है, बल गुणा विस्थापन। यानी कि जब किसी वस्तु पर बल लगाकर आप उसे विस्थापित कर दे, जैसे कि एक यहाँ पे आपका इमेज यहाँ पे पड़ा हुआ है, आप इस पर बल लगा के यहाँ से प्रेशर लगा के इसे थोड़ा सा खिसका के यहाँ पे रख लेते हैं तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आपका किया गया कार्य हो जाएगा। तो कार्य का मात्रक क्या हो दोस्तों, जूल कार्य का मात्रक होता है, या किसी वस्तु पर बल लगाकर उसे विस्थापित किया जाना ही हमारा कार्य कहलाता है। डब्ल्यू बराबर एफ एस होता है, ठीक है। और एक और वो होती है इसकी परिभाषा, डब्ल्यू बराबर एफ एस कॉस थीटा। कार्य हमारी क्या है दोस्तों, अदिश राशि है। तो कार्य का मात्रक होता है जूल। अब कार्य का मात्रक जूल के साथ साथ क्या होता है दोस्तों, डब्ल्यू बराबर एफ एस है। अब क्या होता है दोस्तों, न्यूटन होता है और एस विस्थापन मीटर। तो कार्य का मात्रक न्यूटन मीटर भी होता है, यानी कि एक जूल बराबर एक न्यूटन मीटर भी आप कह सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, कार्य का जो मात्रक जूल होता है ये तो एमकेएस पद्धति में होता है। सीजीएस पद्धति में कार्य का मात्रक क्या होता है, तो सीजीएस पद्धति में कार्य का मात्रक होता है अर्ग। क्या होता है, अर्ग होता है। और एक जूल बराबर कितना अर्ग होता है, तो एक जूल बराबर होता है दस की घात सात अर्ग। ये पॉइंट भी आपको जरूर नोट डाउन कर लेना है। जितने भी एडिशनल पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं वो आपको नोट करने हैं, ठीक है। ऐसे देखिए न्यूटन किसका मात्रक है, बल का। वाट किसका मात्रक है दोस्तों, वाट हो जाएगा आपका पावर या शक्ति का। डाइन किसका मात्रक है, ये भी दोस्तों बल का मात्रक है, लेकिन किस पद्धति में है, सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक डाइन होता है। जैसे सीजीएस पद्धति में कार्य का मात्रक अर्ग है ना, वैसे सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक क्या होता है, डाइन होता है। अगला प्रश्न, ग्यारहवां प्रश्न है दोस्तों, यह भी काफी, काफी अच्छा प्रश्न है कि सूची वन और सूची सेकंड को सुमेलित करें तथा नीचे दिए गए विकल्प दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर चुनें, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक जगह भौतिक राशियां दी गई हैं और दूसरी जगह क्या है, भौतिक इकाइयां दी गई हैं, ठीक है। दोस्तों आपको सबसे पहले कॉन्सेप्ट तो पता होना चाहिए कि हमारी सात क्या होती है, भौतिक राशियां होती हैं, और सात क्या होते हैं उनके फिर हमारे क्या होते हैं भौतिक, मतलब मूल मूल राशियां कितनी होती है, सात हमारी मूल राशियां होती है, और उसी से हमारे क्या होती है, सात मूल मात्रक भी होते हैं। सात मूल राशियां यानी कि मूल राशियां होती क्या है मुख्यतः, ठीक है, यानी कि ऐसी राशियां जो किसी अन्य राशियों पर निर्भर नहीं करती, यानी कि स्वतंत्र होती है, मूल राशियां कहलाती हैं, ठीक है। मूल राशियों में जैसे कि लंबाई हो गया, मूल राशियां आपके साथ होती हैं, और साथ ही हमारे क्या होते हैं मूल मात्रक भी होते हैं। लंबाई मूल राशि हो गई, द्रव्यमान मूल राशि हो गई, टाइम दोस्तों या समय ये भी मूल राशि होती है, टेम्परेचर या ताप मूल राशि, विद्युत धारा आई, ज्योति तीव्रता ल्यूमेन इंटेंसिटी जिसे हम कहते हैं, और पदार्थ की मात्रा, ये सात हमारे मूल राशियां होती हैं और इनके मात्रक ही मूल मात्रक कहलाते हैं। कभी कभार आपसे एग्जाम में अगर एग्जामिनर प्रश्न को सरल बनाएगा तो प्रश्न पूछ देगा निम्न में से कौन सी मूल राशि नहीं है, या निम्न में से कौन सा मूल मात्रक नहीं है, निम्न में से कौन सा मूल मात्रक है या मूल राशि है, तो इसके लिए आपको इस प्रकार के पॉइंटों को डायरेक्टली क्लियर रखना पड़ेगा। तो प्रश्न पूछा गया, ये भौतिक राशियां दी गई है और यहाँ पे इनकी इकाई दी गई है। अब भौतिक राशियों से परिभाषा आई कि भौतिक राशियां होती क्या है। ऐसी राशियां दोस्तों जिनको मापा जा सकता है या जिनके आंकिक मान को देखा जा सकता है, जिनका आंकिक मान दिया जा सकता है, वह हमारी भौतिक राशियां होती है। अब आपको यहाँ पे इसकी यूनिट या मात्रक दिए गए हैं, ठीक है, इकाई को क्या बोलते हैं, मात्रक। त्वरण का मात्रक क्या होता है दोस्तों, वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। ए बराबर क्या होता है, v minus U by T आप लोगों ने पढ़ा होगा, या वेग बट्टा समय भी आप कह सकते हैं, वेग परिवर्तन की दर को समय कहते हैं। अब वेग का मात्रक क्या होता है दोस्तों, मीटर पर सेकंड होता है वेग का मात्रक, और ये नीचे भी समय आ रहा है तो ये सेकंड हो जाएगा, तो ये त्वरण का मात्रक होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो एक का तो चार हमारा सही है। बल का मात्रक सभी को पता है, न्यूटन क्या होता है, बल का मात्रक होता है एफ बराबर एम ए, और न्यूटन को ही दोस्तों आप किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर भी कह सकते हैं, क्योंकि एफ बराबर एम ए से नॉर्मली ये फॉर्मूला हमारा निकल जाता है। ऐसे दोस्तों कृत कार्य, कार्य का मात्रक जूल होता है, मैंने आपको बता दिया था, और डब्ल्यू बराबर एफ एस इसका फॉर्मूला होता है। आवेग क्या होता है दोस्तों, आवेग का मात्रक होता है न्यूटन सेकंड, और आवेग की परिभाषा आपको नोट करनी है कि क्षणिक समय के लिए लगाया गया बल हमारा क्या होता है, आवेग होता है। यानी कि थोड़े थोड़े से समय के लिए जो बल लगाया जाता है वह आवेग होता है। जैसे कि मैं आपको जोर से थप्पड़ मार दूं अचानक से आपके मुंह में, तो वो बल जो होगा वो होता है हमारा आवेग। यानी कि क्षणिक समय के लिए, थोड़े से समय के लिए जो बल लगाया जाता है, डब्ल्यू आवेग का मात्रक होता है एफ इंटू एस, इसका फॉर्मूला होता है, तो इससे इसका मात्रक निकल जाता है क्या, न्यूटन सेकंड, क्योंकि बल का न्यूटन होता है और समय का सेकंड होता है। तो कौन सा सही है दोस्तों, एक का चार, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही हो जाएगा, चार तीन एक दो। अच्छा प्रश्न है दोस्तों, बहुत अच्छा प्रश्न है और आपसे एग्जाम में भी यह प्रश्न पूछा जा सकता है। आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की।
देखिए दोस्तों क्वेश्चंस मेरे पास में बहुत हैं तो मैं आपको थोड़ा बहुत ही एक्सप्लेन करते हुए चल रहा हूं, वरना फिर आगे से क्या करेंगे हम क्वेश्चन ही क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे, आप लोगों के कमेंट जैसे भी रहेंगे फिर उसी हिसाब से हम अपनी सीरीज को आगे कंटिन्यू करने वाले हैं। अगला देखिए बारहवां क्वेश्चन है क्या है कि शक्ति का मात्रक क्या होता है। तो शक्ति का मात्रक आप सभी लोगों को पता है दोस्तों, वाट क्या होता है हमारा शक्ति का मात्रक होता है। अब शक्ति क्या होती है, P बराबर W अपॉन टी, यानी कि कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। W क्या है, कार्य, और T क्या होता है, समय। तो कार्य करने की दर को क्या कहते हैं दोस्तों, शक्ति कहते हैं, ठीक है। अब शक्ति का ऐसा ही मात्रक तो वाट होता है, ऐसे किलोवाट भी होता है। तो एक किलोवाट बराबर कितना होता है दोस्तों, एक किलोवाट बराबर होता है हजार वाट, ये भी आपको जरूर याद रखना है। हर्ट्ज किसका मात्रक होता है, आवृत्ति का, वोल्ट विभवांतर का, और न्यूटन दोस्तों क्या होता है, बल का मात्रक होता है। और कार्य करने की दर को क्या कहते हैं, शक्ति कहते हैं, P बराबर W बाई टी। ऐसे ही दोस्तों आप वाट तो इसका मात्रक हो गया, W क्या होता है, कार्य, कार्य का मात्रक होता है जूल, समय का क्या होता है, सेकंड। तो जूल पर सेकंड भी क्या होता है, शक्ति का ही मात्रक होता है, यानी कि एक, एक वाट को आप जूल पर सेकंड भी कह सकते हैं। P बराबर W बाई टी, एक तो शक्ति का फॉर्मूला ये होता है, एक होता है P बराबर वी आई कॉस थीटा, ये भी क्या होता है हमारा शक्ति का ही फॉर्मूला होता है, जिसमें P हमारी एक्टिव पावर कहलाती है, ठीक है। अगला एक एक किलो वाट बराबर हजार वाट होता है, ये भी आपको जरूर नोट नोट डाउन कर लेना है। बाकी हाँ, एक हॉर्स पावर, हॉर्स पावर में भी दोस्तों कभी कभी शक्ति को नापते हैं, तो एक हॉर्स पावर बराबर कितना वाट होता है, एक हॉर्स पावर बराबर सात सौ छियालीस वाट होता है। कितना, सात सौ छियालीस वाट। ऐसे ही एक और प्रश्न दोस्तों यहां से आता है कि एक किलो वाट आवर बराबर कितना वाट होता है, मतलब इस टाइप से एक किलो वाट आवर बराबर कितना वाट होता है, तो एक किलो वाट आवर बराबर होता है हजार वाट आवर, ठीक है। तो हजार को आप हजार ही लिखेंगे। एक घंटे में, इसके बाद में आपको नोट करना है कि एक घंटे में कितने मिनट होते हैं दोस्तों, साठ मिनट होते हैं, और साठ मिनट में कितने सेकंड होते हैं, साठ सेकंड होते हैं। तो ये हो जाएगा फिर क्या, three point six into ten की पावर सिक्स जूल, ठीक है। यानी कि एक किलो वाट आवर में कितने जूल होते हैं, इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाएगा आपसे, तो होता है three point six into ten की पावर सिक्स जूल होता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों ये भी, क्योंकि किलोवाट आवर को चेंज करने के बारे में काफी बार प्रीवियस एग्जाम्स में भी प्रश्न पूछे गए हैं और आगे भी इस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं कि कैसे ये परिवर्तन होता है। तो एक किलोवाट आवर बराबर कितना जूल होता है, three point six into ten की पावर सिक्स जूल होता है, ठीक है। और एक यूनिट बराबर कितना होता है, एक यूनिट, तो एक यूनिट बराबर होता है दोस्तों क्या, एक किलोवाट आवर, एक किलोवाट आवर। तो एक यूनिट बराबर भी three point six into ten की पावर सिक्स जूल होता है। जितने भी पॉइंट बता रहा हूं सब नोट कर लेना, अच्छे से याद कर लेना, एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न से कौन एक सुमेलित नहीं है? डेसिबल ध्वनि की प्रबलता की इकाई है, अश्वशक्ति शक्ति की इकाई है, समुद्री मील नौसंचालन में दूरी की इकाई है, या सेल्सियस उष्मा की इकाई है। तो कौन सा सुमेलित नहीं आपको देखते ही पता लग रहा है, ऑप्शन डी आपका सुमेलित नहीं है, क्योंकि सेल्सियस किसकी इकाई होती है, तापमान का मात्रक होता है क्या, सेल्सियस, ठीक है, टेम्परेचर का। और उष्मा किस, उष्मा की इकाई क्या होती है, ये होती है कैलोरी।
कैलोरी। जबकि ध्वनि की प्रबलता की इकाई क्या होती है? डेसिबल ही होती है। शक्ति की इकाई हॉर्स पावर भी होती है, वाट भी होती है, किलोवाट भी होती है। और नौ संचालन में दूरी की इकाई या मात्रक क्या होता है? समुद्री मील होता है। यह भी आपको जरूर याद रखना है दोस्तों कि नौ संचालन में दूरी की इकाई क्या होती है? समुद्री मील होती है। अगला प्रश्न देखिए, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि एक हॉर्स पावर में कितने वाट होते हैं, तो आप सभी लोगों को आप पता होगा कि एक हॉर्स पावर में आपके कितने वाट होंगे दोस्तों, सात सौ छियालीस वाट होते हैं। ऐसे देखिए, एक किलोग्राम सेंटीमीटर दाब किसके तुल्य है दोस्तों? तो एक किलो, किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर दाब दोस्तों एक बार के समतुल्य हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अब बार क्या होता है, मैंने आपको बताया था एटमॉस्फेरिक प्रेशर, यानी कि वायुमंडलीय दाब का मात्रक क्या होता है? वायुमंडलीय दाब का मात्रक हमेशा आपका बार होता है। और एक किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर बराबर क्या होता है? एक बार होता है। अगला प्रश्न है, फिर से आपको सूची दी गई है और सूची में आपको इकाई और उसके प्राचल का चयन करना है कि मतलब कौन किसका मात्रक है। जैसे कि वाट, आप देखिए ऑप्शन देखिए आप, वाट किसका मात्रक होता है? मैंने आपको बताया दोस्तों, शक्ति का मात्रक क्या होता है? वाट होता है। ठीक है, इसी प्रकार से देखिए कैलोरी किसका मात्रक होता है? ऊष्मा का मात्रक होता है कैलोरी। और अब मैंने आपको थोड़ी देर बताया था नॉट और नॉटिकल मील। दोस्तों ये टर्म दो ऐसे हैं ना जिनमें आपको एग्जाम में कंफ्यूजन हो सकता है, तो इसके लिए आपको जरूर याद रख लेना है कि नॉट जो होता है वह समुद्री जहाज की गति होती है, समुद्री जहाज की गति नॉट होती है, जबकि नॉटिकल मील क्या होता है, यह नौ संचालन का मात्रक होता है। ठीक है, तो ये आपको कॉन्सेप्ट जरूर याद रख लेना है कि नॉटिकल मील क्या होता है, नौ संचालन का मात्रक होता है, और नॉट क्या होता है, समुद्री जहाज की गति को नॉट में व्यक्त करते हैं। ठीक है, और मैंने आपको बताया था समुद्र नॉटिकल मील को कभी-कभी आपका समुद्री मील भी कहा जाता है, जो कि नौसंचालन की दूरी को व्यक्त करता है। क्या समुद्री मील भी आप इसे कह सकते हैं, समुद्री मील जो कि नौसंचालन की दूरी की इकाई कह सकते हैं, नौसंचालन की दूरी की इकाई। तो आंसर देखिए एक आध चार वाला, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, चार तीन दो एक। ये मात्रक आपको जरूर याद रख लेना है। अगला प्रश्न देखिए, फिर से सुमेलित करने वाला प्रश्न है, सूची वन और सूची टू आपको इनके मात्रकों के अनुसार इसे सुमेलित करना है। देखिए उच्च वेग, तरंग दैर्ध्य, दाब और ऊर्जा, इस प्रकार के प्रश्नों को करने का दोस्तों सबसे सरल तरीका होता है ना कि आप पहले जो जो आपको आता है वो आप कर लीजिए। जैसे ऊर्जा का मात्रक आप सभी लोगों को पता होगा, ऊर्जा का मात्रक क्या होता है दोस्तों, ऊर्जा का मात्रक होता है जूल। दाब का मात्रक मैंने आपको बताया था क्या होता है, पास्कल होता है। ऐसे तो तरंग दैर्ध्य दोस्तों वेवलेंथ, उसका मात्रक क्या होता है, वो भी एंगस्ट्रॉम होता है। और उच्च वेग का मात्रक फिर हमारा क्या होता है, मैक ही होता है। तो ए दो तीन चार, ऑप्शन नंबर सी आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और ये एंगस्ट्रॉम के बारे में दोस्तों आपको जरूर याद रखना है कि एक एंगस्ट्रॉम बराबर कितना मीटर होता है। ठीक है, क्योंकि एग्जाम में बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है, एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है दस की घात माइनस दस मीटर, और सेंटीमीटर में पूछा जाएगा तो एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है दस की घात माइनस आठ सेंटीमीटर। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं।
देखिए फिर से वही प्रश्न आ गया, पीको पीको वाला, ठीक है, पीको नैनो, और इसका कॉन्सेप्ट भी मैंने आपको बताया था कि एक पिकोग्राम कितने के बराबर होता है दोस्तों, तो एक पिकोग्राम आपका हो जाएगा दोस्तों दस की घात माइनस बारह ग्राम के, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ये दोस्तों दस की घात माइनस बारह ग्राम होगा। थोड़ा सा इसका शायद मेरे ख्याल से फॉर्मूला गलत हो गया है, तो आप इसे सही कर लीजिएगा कि एक पिकोग्राम बराबर कितना ग्राम होता है, तो एक पिकोग्राम बराबर होता है दस की घात माइनस बारह ग्राम, यानी कि एक एक पिकोमीटर बराबर भी क्या होता है, दस की घात माइनस बारह मीटर होता है। तो पिकोमीटर बोल देगा, पिकोग्राम पूछ देगा, इस प्रकार से पिको, इस प्रकार कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है। तो एक पिकोग्राम बराबर कितना होता है, आपको बस याद रखना है कि एक पिको बराबर कितना होता है, इसकी घात माइनस बारह मीटर होता है। ऐसे एक नैनो बराबर कितना होता था, एक नैनो बराबर होता है इसकी घात माइनस नौ मीटर, एक माइक्रो बराबर कितना होता है इसकी घात माइनस छह मीटर, एक मिलीमीटर बराबर होता है दस की घात माइनस तीन मीटर, एक सेंटीमीटर बराबर होता है दस की घात माइनस दो मीटर, एक डेसीमीटर बराबर होता है दस की घात माइनस एक मीटर, एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है दस की घात माइनस दस मीटर। ये कॉन्सेप्ट आपको सही करने हैं, तो ये जाएगा एक पिकोग्राम बराबर होता है दस की घात माइनस बारह ग्राम के, ठीक है। और ये कॉन्सेप्ट आपको जरूरी है, ऑप्शन नंबर सी आपका इसका सही आंसर हो जाएगा। और ग्राम किसका मात्रक होता है आपको बताइए कि द्रव्यमान मापने की इकाई को ग्राम कहते हैं। अगला प्रश्न है कि एक किलो एक किलोमीटर दूरी का तापतारी क्या है? ए, तो एक किलोमीटर बराबर कितना मीटर होता है दोस्तों? आप सभी लोगों को ये तो पता ही होगा आप कि एक किलोमीटर बराबर होता है हमारा क्या, हजार मीटर। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो एक किलोमीटर, तो एक किलो बराबर कितना होता है, हजार मीटर होता है। बल का मात्रक क्या है आप लोगों को बता दिया था, बल का मात्रक होता है दोस्तों क्या, न्यूटन। बल क्या होता है, एफ बराबर एम ए, और इसका एक और मात्रक होता है दोस्तों क्या, किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये भी क्या होता है, बल का ही मात्रक होता है। अब बल का जो न्यूटन मात्रक होता है ना, यह एसआई पद्धति में होता है या एमकेएस पद्धति में होता है। यही आपसे प्रश्न पूछेगा कि सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक क्या होता है, तो सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक होता है आपका क्या दोस्तों, डाइन। क्या होता है, डाइन होता है सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक, ठीक है। अब यहीं से बात आता है कि एक न्यूटन बराबर कितना डाइन होता है दोस्तों, तो एक न्यूटन बराबर होता है दस की घात पांच डाइन। ये कॉन्सेप्ट आप जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा इक्कीसवां प्रश्न है दोस्तों कि लंबाई की न्यूनतम इकाई क्या है, ठीक है। तो इसमें से आपको बताना है, आप देखिए ये भी उसी बेस पे आधारित क्वेश्चन है दोस्तों जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि आपको ये पीको, हेक्टो, फर्मी ये चीजें याद होनी चाहिए। तो लंबाई की इसमें से न्यूनतम इकाई दोस्तों हो जाएगी क्या, फर्मी। तो आपने पढ़ा होगा एक फर्मी मीटर बराबर कितना होता है दोस्तों, लंबाई की मात्रा क्या होता है, वैसे मीटर होता है या सेंटीमीटर होता है, तो एक फर्मी मीटर बराबर होता है दस की घात माइनस पंद्रह मीटर, ठीक है। तो एक फर्मी मीटर बराबर दस की घात माइनस पंद्रह मीटर होता है। एक एंगस्ट्रॉम बराबर कितना होता है, एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है दस की घात माइनस दस मीटर। एक नैनोमीटर बराबर कितना होता है, एक नैनोमीटर बराबर होता है दस की घात माइनस नौ मीटर। और एक माइक्रोन बराबर या एक माइक्रोमीटर बराबर कितना होता है, दस की घात माइनस छह मीटर। अब देखिए लंबाई की न्यूनतम इकाई पूछा गया तो निगेटिव में जो सबसे ज्यादा होता है दस की घात माइनस पंद्रह मीटर है फर्मी का, तो लंबाई में न्यूनतम इकाई किसकी है, फर्मी मीटर की है। और प्रश्न पूछा जाता है कि निम्न में से लंबाई में अधिकतम इकाई किसकी है, तो ये हो जाती है फिर यहाँ पे माइक्रोन की, ठीक है। और ये आपको जो आता है एक माइक्रोमीटर बराबर दस की घात माइनस छह मीटर, एक नैनोमीटर बराबर दस की घात माइनस नौ मीटर, एक एंगस्ट्रॉम बराबर दस की घात माइनस दस मीटर। ठीक है, अगला प्रश्न है कि विल्हेम रॉन्टजन ने किसका आविष्कार किया था? तो रॉन्टजन के बारे में आप सभी लोगों को पता होगा, डब्ल्यू के रॉन्टजन भी इनको कहा जाता है, जिन्होंने दोस्तों आपका एक्सरे का आविष्कार किया था। तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, रॉन्टजन ने एक्सरे का आविष्कार किया था। अब यहीं से एक और प्रश्न आता है कि एसी मोटर का आविष्कार किसने किया था? तो टेस्ला ने किया था। और रेडियो का आविष्कार किसने किया था? तो मार्कोनी के द्वारा रेडियो का आविष्कार किया गया था। और आइए आविष्कारक वाला भी आपका नाइन टेंथ के एनसीईआरटी में चैप्टर दिया गया है। अगला देखिए तेईसवां प्रश्न, बहुत अच्छा प्रश्न है, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है कि डॉब्सन इकाई का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो ओजोन परत की मोटाई नापने में डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है। ओजोन परत की मोटाई को किसमें नापा जाता है? डॉब्सन को। अब देखिए दोस्तों दो चीजें होती है, एक होती है डॉब्सन, एक होती है डेसिमल। बहुत सारे लोग इसमें कंफ्यूज आते हैं कि डॉब्सन और डेसिमल, कंफ्यूज नहीं होना है। ओजोन परत की मोटाई नापी जाती है डॉब्सन में, और शोर का मापन या नॉइज मेजरमेंट किया जाता है किसमें? डेसिबल में। ठीक है, तो डेसिबल शोर के मापन के लिए प्रयोग किया जाता है और ओजोन परत की मोटाई नापने के लिए डॉब्सन का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों चौबीसवां, यह भी अच्छा प्रश्न है। यहाँ पर आपको सुमेलित करना है कि किसने किसकी खोज करी थी। तो ये खोज वाला आपको याद होना चाहिए। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि एक्सरे के खोजकर्ता डब्ल्यू के रॉन्टजन को कहा जाता है। ठीक है, तो देखिए सी का चौथा वाला ऑप्शन आपका हो रहा है, तो दो ऑप्शन में आपको यहाँ पे सी का चार वाला ऑप्शन मिल रहा है। ठीक है, इसी प्रकार से आपसे पूछा जाएगा कि रेडियम का आविष्कार किसने किया था? तो मैडम क्यूरी के द्वारा रेडियम का आविष्कार किया गया था। पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया था? तो पेनिसिलिन का जो आविष्कार किया था दोस्तों वो क्या था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जी ने। ठीक है, और चेचक का आविष्कार किसने किया था? एडवर्ड जेनर ने चेचक का आविष्कार किया था। तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा चौबीस का, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कि रेडियम का आविष्कार मैडम क्यूरी ने किया था, पेनिसिलिन का अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था, एक्सरे का आविष्कार डब्ल्यू के रॉन्टजन ने किया था और चेचक का आविष्कार एडवर्ड जेनर जी ने किया था। ये आविष्कारक हो गया, मात्रक हो गया, ये आपको याद रखने ही रखने हैं, एग्जाम में पक्का पूछा जाना है ऐसा प्रश्न। अगला प्रश्न है कि पायरोमीटर निम्न में से किसके मापन में प्रयोग लाया जाता है? तो पायरोमीटर दोस्तों हमारा ताप मापने की सबसे बड़ी इकाई जो होती है ना उसे कहते हैं पायरोमीटर। तो उच्च तापमान को मापने के लिए पायरोमीटर भी कहते हैं, इसे पायरोमीटर या पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है उच्च तापमान के मापन के लिए। किसका? पायरोमीटर का। जबकि तापमान की एसआई इकाई क्या होती है एमकेएस पद्धति में? तो डिग्री केल्विन इसकी एसआई इकाई होती है, डिग्री सेल्सियस भी कहते हैं। ठीक है, तो वैसे केल्विन होती है इसकी एसआई मात्रक, और उच्च तापमान का मापन पायरोमीटर के द्वारा किया जाता है। ये पॉइंट भी आपको जरूर नोट डाउन कर लेना है। आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा छब्बीसवां क्वेश्चन है कि पारिस्थितिक दबाव या एटमॉस्फेरिक प्रेशर की इकाई क्या है? तो पारिस्थितिक एटमॉस्फेरिक प्रेशर मैंने आपको बताया था, या वायुमंडलीय दाब की इकाई कितनी होती है दोस्तों? बार वायुमंडलीय दाब की इकाई होती है। छब्बीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, भूकंप की तीव्रता को किससे नापा जाता है दोस्तों? तो सिस्मोग्राफ के द्वारा भूकंप की तीव्रता को नापा जाता है, और आर्द्रता को हाइग्रोमीटर के द्वारा मापा जाता है, हाइग्रोमीटर। ठीक है, हाइड्रो नहीं दोस्तों, हाइग्रोमीटर के द्वारा नापा जाता है, और वायुदाब को बैरोमीटर के द्वारा नापा जाता है, बैरोमीटर के द्वारा नापा जाता है। ये भी नोट करना है, वायुदाब बैरोमीटर, आर्द्रता को हाइग्रोमीटर, भूकंप की तीव्रता को सिस्मोग्राफ से नापा जाता है, या रिएक्टर स्केल पर हमें वो भूकंप की तीव्रता के बारे में पता चलता है, ठीक है। और उच्च तापमान का हो जाएगा पायरोमीटर। अगला पॉइंट कि पारिस्थितिक दबाव की इकाई क्या है, मैंने आपको बता दिया बार है दोस्तों, ठीक है। और पारिस्थितिक दबाव को किससे नापा जाता है, बैरोमीटर के द्वारा नापा जाता है। आगे हम बात करेंगे कि बैरोमीटर कहाँ पे तूफान दर्शाएगा, शून्य स्थिति में क्या दर्शाएगा, नीचे क्या दिखाएगा, इन सब चीजों के बारे में बात करने वाले हैं। अगला पॉइंट देखिए, ये भी अच्छा प्रश्न है दोस्तों सत्ताईसवां, कि मैनोमीटर किसकी माप के द्वारा किसकी माप की जाती है। तो आप मैनोमीटर यहां पर आ रहा है दोस्तों, तो मैनोमीटर का होगा गैसों का दाब। गैसों का दाब मापने के लिए क्या होता है, मैनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका सत्ताईसवें का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न कि सुमेलित कीजिए, फिर से आपको एक साइड मात्रक दिए गए और एक साइड उनकी क्वांटिटी दी गई कौन सा किसका मात्रक है, तो यहीं से हम सुमेलित कर लेते हैं। देखिए जूल किसका मात्रक बताया था मैंने आपको, कार्य का मात्रक है जूल। एम्पियर किसका है दोस्तों, विद्युत धारा का मात्रक है एम्पियर। वाट किसका मात्रक है, तो शक्ति, सॉरी शक्ति का मात्रक है वाट, शक्ति को बोलते हैं, सामर्थ्य को ही शक्ति बोलते हैं, ठीक है। वोल्ट किसका मात्रक है, विभवांतर का मात्रक है वोल्ट। और कैलोरी किसका मात्रक है, ऊष्मा का मात्रक है कैलोरी। याद रखना है, ऊष्मा का मात्रक कैलोरी, विभवांतर का वोल्ट, कार्य का हो जाएगा जूल और धारा का हो जाएगा एम्पियर और सामर्थ्य का हो जाएगा दोस्तों क्या, वाट। और अगर आप ऑप्शन चूज करेंगे तो पहले का तीसरा, दूसरे का पहला, तो मेरे ख्याल से ऑप्शन नंबर ए आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हाँ तीन एक दो चार पांच, हाँ सही है। आगे बात करते हैं, तो अच्छे प्रश्न है दोस्तों ये, आज आपको काफी सरल सरल से प्रश्न दिख रहे होंगे, लेकिन एग्जाम में आपके यही प्रश्न पूछे जाने वाले हैं। एम्पियर की क्या मापने की इकाई है, तो विद्युत धारा का मापन किसमें किया जाता है, एम्पियर में क्या है। विद्युत धारा को कहते हैं आई बराबर होता है क्या, क्यू बाई टी, यानी कि प्रति एकांक आवेश प्रवाह की दर को, आवेश प्रवाह की दर आप कह सकते हैं, क्यू बराबर क्या होता है, आवेश या चार्ज। तो आवेश प्रवाह की दर को क्या कहते हैं हम, विद्युत धारा कहते हैं। या आप ये भी कह सकते हैं दोस्तों कि किसी भी बंद परिपथ में या पाथ में फ्लो होने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या ही हमारी क्या होती है, विद्युत धारा कहलाती है। क्योंकि Q बराबर भी IT होता है तो I बराबर क्या होता है, Q by T आपका डायरेक्टली हो जाता है। तो विद्युत धारा की मात्रक क्या है, एम्पियर आपका इसमें विद्युत धारा का मात्रक रहने वाला है। ये कह सकते हैं flow of electrons in a close path is called electric current, ठीक है। और विद्युत धारा के मार्ग में लगने वाला अवरोध क्या होता है, वह प्रतिरोध कहलाता है। विद्युत धारा का मात्रक तो एम्पियर हो गया, ठीक है, प्रतिरोध का मात्रक हो जाता है ओम। और ये क्या होता है, विद्युत धारा के मार्ग में लगने वाला अवरोध होता है प्रतिरोध। पावर का मात्रक होता है क्या, वाट। वोल्टेज, वोल्टेज का मात्रक क्या होता है, वोल्ट। ये आपको डायरेक्टली नोट डाउन कर लेने हैं। बाकी एम्पियर के बारे में आप लोगों को पता ही होगा कि एम्पियर की परिभाषा क्या होती है, एसआई यूनिट, ये हमारा विद्युत धारा जो है वह मूल राशि भी है और एम्पियर क्या है उसका मूल मात्रक के अंतर्गत भी काउंट किया जाता है। अच्छा प्रश्न है ये भी, ठीक है। आगे बात करते हैं और चलिए अभी फिलहाल इतना ही बात करते हैं, बताने के लिए तो इसमें बहुत सारी चीजें हैं। अगले अगला हमारा प्रश्न है, हाँ, अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों तीस, तीसवां कि ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र है कौन सा है? क्रोनोमीटर, एनीमोमीटर, ऑडियोफोन या फिर ऑडियोमीटर। तो ध्वनि की तीव्रता को दोस्तों ऑडियोमीटर के द्वारा मापा जाता है। किसके द्वारा? ऑडियोमीटर के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एनीमोमीटर के द्वारा हवा की तीव्रता को नापा जाता है, ठीक है, हवा की तीव्रता को एनीमोमीटर के द्वारा। मेगावाट बिजली के नापने की इकाई है जो, तो मेगावाट दोस्तों क्या होता है? उत्पादित बिजली की मापने की इकाई है। जब भी आप उत्तराखंड में जल विद्युत परियोजना वाला टॉपिक पढ़ते होंगे तो वहां पर देते होंगे कि इसकी जो कैपेसिटी है ये 2400 मेगावाट है, किसी की 1000 मेगावाट है, किसी की 1200 मेगावाट है। जैसे टिहरी बांध के हम करते हैं कि 2400 मेगावाट इसकी कुल कैपेसिटी है। तो मेगावाट क्या होता है? बिजली के उत्पादन को मापने की सबसे बड़ी इकाई होती है क्या? मेगावाट, ठीक है। तो बिजली के उत्पादन को मापने की इकाई क्या है? मेगावाट है। किलोवाट भी मापा जाता है, वैसे किलोवाट में बिजली उत्पादन नहीं होती। अब बात आती है कि बिजली उत्पादन की इकाई तो मेगावाट में होती है, लेकिन कितनी बिजली उत्पादित की जाती है इंडिया में? तो 11 किलोवोल्ट, 11 किलोवोल्ट उत्पादित की जाती है, ठीक है। ये होता किसके कारण है? फॉर्म फैक्टर के कारण होता है। ये तो फिर काफी सारी चीजें हो जाती हैं। तो उत्पादित की जाती है जो बिजली वह मेगावाट में उसे नापा जाता है, ठीक है। और जो बिजली का उपभोग करता है उसे क्या बोलते हैं दोस्तों? हमें, हम जो होते हैं ये हम क्या होते हैं? सर्विस मेन्स के द्वारा हम जुड़े रहते हैं। इसमें काफी सारी चीजें होती है, कभी बाद में बात करेंगे, टेंथ लेवल से बहुत ऊपर का हो जाता है। अगला प्रश्न बात करते हैं बत्तीसवां, निम्न में से किसने एक्स किरणों का आविष्कार किया था? तो एक्स किरणों का आविष्कार मैंने आपको बताया था, एक्स रेज का आविष्कार डब्ल्यू के रॉन्टजन के द्वारा किया गया था। Option number B right answer हो जाएगा। तैंतीसवां प्रश्न है, यह भी अच्छा प्रश्न है कि महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए दोस्तों हमारा सोनार का प्रयोग किया जाता है। किसका? सोनार का। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब सोनार की फुल फॉर्म आपको जरूर याद रखनी है दोस्तों। तो सोनार की फुल फॉर्म होती है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। क्या होती है? साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, ठीक है। याद रखना आपको, सोनार के द्वारा महासागर में डूबी हुई वस्तु की स्थिति का पता लगाया जाता है। अगला प्रश्न इनमें से कौन सुमेलित नहीं है? तो एनीमोमीटर के द्वारा वायु की चाल नापी जाती है, बिल्कुल सही है। एमीटर दोस्तों विद्युत धारा को नापने के लिए एमीटर का प्रयोग होता है। उच्च तापमान को नापने के लिए पायरोमीटर का प्रयोग होता है, बिल्कुल सही। तो कौन सा सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर सी सुमेलित नहीं है। क्यों? क्योंकि टैकियोमीटर जो होता है ना, या टैकोमीटर जो होता है वह स्पीड नापने के लिए प्रयोग किया जाता है। चाल नापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? टैकोमीटर का। जबकि दाबांदर के लिए किसका प्रयोग करते हैं? बैरोमीटर का, ठीक है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे सुमेलित नहीं होगा। अगला प्रश्न कि चंद्रा एक्सरे दूरबीन का नाम किस वैज्ञानिक के सम्मान में रखा गया था? ठीक है, आईएएस में ये प्रश्न पूछा गया, अच्छा प्रश्न है। तो चंद्रा, आप देखिए नाम से ही समझ सकते हैं दोस्तों, क्या चंद्रा एक्सरे दूरबीन का नाम सुब्रमण्यम चंद्रशेखर के नाम पे रखा गया था। Subrahmanyan Chandrasekhar, option number D आपका इसमें राइट आंसर हो जाएगा। तो चंद्रा आ रहा है, चंद्रा आ रहा है तो चंद्रशेखर के नाम पे ही रखा गया था। अगला प्रश्न है कि वायुमंडल की आपेक्षिक आर्द्रता किसमें मापी जाती है? तो आपेक्षिक आर्द्रता मापी जाती है किसमें? हाइग्रोमीटर में। मैंने आपको थोड़ी देर पहले भी इसका कॉन्सेप्ट बताया था किसमें? हाइग्रोमीटर से। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा किसका? क्वेश्चन नंबर छत्तीस का। अगला प्रश्न है, देखिए लैक्टोमीटर से दूध के दूध क्या वो शुद्धता मापी जाती है, पोटेंशियोमीटर से वोल्टेज नापा जाता है, ठीक है, मुख्यतः, और हाइड्रोमीटर से आपका जल की मतलब जल के बारे में कुछ नापा जाता है, ठीक है, जल का घनत्व आयतन इस टाइप से। सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने के लिए कौन सा उपकरण प्रयोग किया जाता है? तो सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने के लिए दोस्तों स्पेक्ट्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका राइट आंसर, नहीं सूर्य की किरणों, सॉरी दोस्तों स्पेक्ट्रोमीटर नहीं, एक्टिनोमीटर, ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा यहाँ पे। सैंतीसवें का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी कि सूर्य के किरणों की तीव्रता मापने के लिए किसका, एक्टिनोमीटर का प्रयोग किया जाएगा, ठीक है, किसका, एक्टिनोमीटर का। Option number D right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? अड़तीसवां क्वेश्चन है। तो वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए दोस्तों बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला उनतालीसवां क्वेश्चन है कि सिस्मोग्राफ क्या रिकॉर्ड करता है? तो सिस्मोग्राफ आपको बताइए कि भूकंप कितनी तीव्रता का आ रहा है वह रिकॉर्ड करता है क्या, सिस्मोग्राफ। तो ऑप्शन हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, भूचाल की तीव्रता को या भूकंप की तीव्रता को नापता है क्या सिस्मोग्राफ, किसके माध्यम से, रिएक्टर स्केल के माध्यम से। अगला प्रश्न है वायुमंडलीय दाब नापा जाता है, ये अभी थोड़ी देर पहले भी ये प्रश्न पूछा गया था। तो बैरोमीटर के द्वारा वायुमंडलीय दाब को मापा जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ऐसे दूध का आपेक्षिक घनत्व किसके द्वारा ज्ञात किया जाता है? तो लैक्टोमीटर के द्वारा दोस्तों क्या दूध का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी आपका इकतालीसवें का राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा बयालीसवां क्वेश्चन है, ये भी दोस्तों आपका सुमेलित करने के संबंधित में है कि सही उत्तर का आपको इसमें चयन करना है। प्रश्न क्या है, सूची वन तथा सूची टू को आपको सुमेलित करना है। थोड़ा सा जूम और कर देता हूं, हाँ ठीक है। तो सूची वन और सूची सेकंड को आपके इसमें सुमेलित करना है। देखिए स्टेथोस्कोप, स्फिग्नोमैनोमीटर, कैरेटोमीटर या फिर लक्समीटर, और नीचे आपको यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए, इन ऑप्शन के आधार पे आपको बताना है कि कौन सा सही होगा। देखिए दोस्तों एक दो चीजें तो आपको इसमें बताऊंगी कि स्फिग्नोमैनोमीटर का प्रयोग क्यों किया जाता है, तो रक्तचाप को मापने के लिए स्फिग्नोमैनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। किसको, रक्तचाप को मापने के लिए। अगला पॉइंट हो जाएगा यहाँ पे हमारा क्या, स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप हृदय की गति को सुनने के लिए स्टेथोस्कोप का प्रयोग किया जाता है। कैरेटोमीटर, कैरेटोमीटर क्या होता है, सोने की शुद्धता का पता लगाने के लिए कैरेटोमीटर का प्रयोग किया जाता है। और लक्स मीटर क्या हो जाएगा, प्रकाश की तीव्रता का पता लगाने के लिए लक्स मीटर का प्रयोग किया जाएगा। तो पहले का हो जाएगा थ्री, तो ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें राइट आंसर हो जाएगा कि स्टेथोस्कोप का प्रयोग क्या क्यों किया जाता है, हृदय की ध्वनि को सुनने के लिए। स्फिग्नोमैनोमीटर का प्रयोग क्यों किया जाता है, रक्तचाप मापने के लिए। कैरेटोमीटर का प्रयोग किया जाता है सोने की शुद्धता का पता लगाने के लिए, क्योंकि सोने को कैरेट में नापते हैं ना कि चौबीस कैरेट का गोल्ड है, बाईस कैरेट का गोल्ड है, ठीक है। और लक्स मीटर का प्रयोग किया जाता है इसमें प्रकाश की तीव्रता को मापने के लिए। ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न फोर्टी थ्री, ये भी सरल है कि रक्तचाप को मापने वाले यंत्र का नाम क्या है, तो थोड़ी देर पहले मैंने आपको बता दिया है स्फिग्नोमैनोमीटर रक्तचाप को मापने वाले यंत्र का नाम है। अगला प्रश्न, प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए जिस उपकरण का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं, तो प्रकाश की तीव्रता को नापने के लिए हमारा लक्स मीटर का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, किसका, लक्स मीटर का, ठीक है। और अगर पूछा है कि सूर्य की किरणों की तीव्रता को नापने के लिए, तो सूर्य की किरणों की तीव्रता को मापने के लिए एक्टिनोमीटर का प्रयोग होता है, किसका, एक्टिनोमीटर। ये दोनों चीजें अलग अलग है। रडार उपयोग में क्यों लाया जाता है दोस्तों? तो रडार प्रकाश तरंगों द्वारा विद्युत का पता लगाने में, ध्वनि तरंगों को रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति का पता लगाने में, वर्षा करने वाले बादलों का पीछा करने में, ठीक है। तो पैंतालीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने के लिए राडार का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अब राडार की फुल फॉर्म क्या होती है ये आपको कमेंट बॉक्स में सभी लोगों को बतानी है, और नहीं पता है तो राडार के बारे में आप पढ़ जरूर लीजिएगा। राडार, सोनार, ये ऐसी चीजें हैं जो आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है। अगला हमारा छियालीसवां क्वेश्चन है दोस्तों कि सूची वन और सूची सेकंड को आपको सुमेलित करना है इनके मात्रक और उपकरण या यंत्र के माध्यम से, यानी कि किसके द्वारा किसको नापा जाता है, ठीक है। जैसे कि पॉइंट है एमीटर, किसको नापता है दोस्तों, विद्युत धारा को नापने के लिए एमीटर का प्रयोग किया जाता है, ठीक हो गया। बैरोमीटर, दाब को नापने के लिए आपका बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। हाइग्रोमीटर सापेक्षिक आर्द्रता को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है, और स्प्रिंग या तुला का प्रयोग क्या भार को मापने हेतु किया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number B three four two one, ammeter का प्रयोग विद्युत धारा को मापने के लिए, हाइग्रोमीटर का प्रयोग सापेक्षिक आर्द्रता को मापने के लिए, स्प्रिंग तुला का प्रयोग भार को नापने के लिए और दाब को मापने के लिए बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा क्वेश्चन है सैंतालीसवां कि रिएक्टर पैना पैमाना मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो रिएक्टर स्केल का प्रयोग क्यों किया जाता है, यानी कि तो भूकंपी लहरों यानी कि भूकंप कितनी तीव्रता का आ रहा है इसको मापने के लिए हमारा क्या होता है, रिएक्टर स्केल, रिएक्टर स्केल आप इसे कह सकते हैं, रिएक्टर स्केल का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है अड़तालीसवां कि कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। सेल्सियस, ताप का मात्रक सेल्सियस है, बिल्कुल सही है। विद्युत का मात्रक किलोवाट आवर है, रक्त का मात्रक आरएच फैक्टर है, या फिर रिएक्टर पैमाना आर्द्रता। देखिए विद्युत को किलोवाट आवर में नापा जा सकता है, बिल्कुल है। रक्त को आरएच फैक्टर होता है, बिल्कुल। रिएक्टर स्केल का आर्द्रता से कोई संबंधित नहीं है, क्यों? क्योंकि रिएक्टर स्केल का भूकंप की तीव्रता को या भूकंप के आयाम को नापता है क्या, रिएक्टर स्केल, ठीक है। ताप को मापने के लिए सेल्सियस, रक्त को आरएच फैक्टर के द्वारा नापा जाता है, ओ पॉजिटिव है, निगेटिव है, पॉजिटिव निगेटिव के बारे में हमें आरएच फैक्टर से ही पता चलता है। इसे बोलता है रीसस फैक्टर, जो कि रीसस नामक मंकी से उत्पन्न हुआ था, इस कारण इसे आरएच फैक्टर कहा जाता है, ठीक है। जबकि किलोवाट आवर क्या होता है, जो कैपेसिटी होती है इलेक्ट्रिसिटी की, वह किलोवाट आवर में नापी जाती है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर क्या होगा, सुमेलित नहीं होगा, क्योंकि आर्द्रता को नापने के लिए क्या स्फिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। अगला हमारा क्वेश्चन है उनचासवां क्वेश्चन है दोस्तों, ये भी आपको सुमेलित करना है ऑप्शन के अकॉर्डिंगली कि भूकंप का प्रयोग, मतलब भूकंप किसके माध्यम से, सिस्मोग्राफ के माध्यम से भूकंप की तीव्रता को नापा जाता है। ऊंचाई नापने के लिए दोस्तों, सॉरी विद्युत धारा नापने के लिए क्या जाता है, अल्टीमीटर नहीं अमीटर होगा दोस्तों, ठीक है, अमीटर होगा, अमीटर, अमीटर। विद्युत धारा को मापने के लिए नहीं, सही है सही है, एक मिनट रुको, थोड़ा सा वो ऑप्शन में गलती होगी, एक मिनट दोस्तों, हाँ देखिए भूकंप की तीव्रता को नापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? सिस्मोग्राफ का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, बिल्कुल सही है, ठीक है। ऊंचाई को मापने के लिए अल्टीमीटर का प्रयोग किया जाता है, बिल्कुल सही है। विद्युत धारा को मापने के लिए एमीटर का प्रयोग किया जाता है और प्रतिरोध को मापने के लिए ओम का प्रयोग किया जाता है। तो आंसर हो जाएगा टू थ्री वन फोर, तो two three one four option number A आपका उनचासवें का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला और आज का आपका लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि वस्तु की मात्रा बदलने पर क्या अपरिवर्तित रहेगा? आयतन, भार, द्रव्यमान या घनत्व। तो वस्तु की मात्रा बदलने पर दोस्तों हमेशा आपका घनत्व अपरिवर्तित रहेगा। वस्तु की मात्रा बदलने पर, ठीक है, क्या परिवर्तित रहेगा? घनत्व परिवर्तित, क्योंकि घनत्व बराबर क्या होता है दोस्तों? द्रव्यमान बट्टा आयतन होता है, ठीक है। और वस्तु की मात्रा कभी भी आप बदलेंगे दोस्तों तो आपका घनत्व क्या रहेगा? अपरिवर्तित रहेगा। ऑप्शन नंबर डी आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आज के 50 क्वेश्चन दोस्तों हमने कंप्लीट कर लिए हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी आपको जरूर बताना है। जब आप लोग इस वीडियो को सपोर्ट करेंगे इस सीरीज को, तभी ये सीरीज हमारी आगे चल पाएगी। तो आप लोगों का काम है आप इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ में सभी ग्रुप्स में शेयर करना है, ताकि जितने भी पढ़ने वाले लोग हैं उन तक ये वीडियो आसानी से पहुंच पाए, ठीक है। और कुछ क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे होमवर्क के लिए दे रहा हूँ दोस्तों, करीबन करीब चार क्वेश्चन मैं आपको आज होमवर्क के लिए दे रहा हूँ। इन चारों क्वेश्चनों के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं, ठीक है। आपकी स्क्रीन पर ये चारों क्वेश्चन सेट हो रहे हैं कि सर सीवी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार कब दिया गया, पहला क्वेश्चन ये है आपके लिए। दूसरा है कि सुमेलित कीजिए, कौन सा इसमें से सुमेलित नहीं है, ये इसका आंसर भी कमेंट बॉक्स में देना है। क्यूरी किसका आ, किस इकाई का नाम नहीं है, तो इसका भी आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना आंसर देना है। और अगला जो हमारा चौवनवा क्वेश्चन है, सही सुमेलित कीजिए, इसका भी आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है ऑप्शन के हिसाब से। अगला हमारा पचपनवा क्वेश्चन है, इसका भी आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। और छप्पनवें क्वेश्चन का भी आपको यहाँ पे कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। और फिर अगली वीडियो में हम इससे आगे के क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे। और अगला जो दूसरा पार्ट होगा ना, उसमें हम फिजिक्स के इस वाले टॉपिक को पूरा कंप्लीट कर देंगे। उसके बाद में ऐसे ही हम फिर एक टॉपिक केमिस्ट्री का उठाएंगे और एक टॉपिक बायोलॉजी का उठाएंगे। बस इसके लिए क्या होगा कि आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, तभी ये सीरीज फिर आगे चल पाएगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching video, see you next time. मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट के साथ में। धन्यवाद।